क्या अनेतिकलमत बना एक सेट था बड़ा दयालू और बड़ा भार्विक दूर दूर से ना लोग उसके पास पैसे लेना आते थे और सेट का बड़ा सिद्धान था कोई आया उन्होंने वहां मुनिम बिठा रखा था कोई बोलता कि बहुता कितने दिनों से पैसा देगा मु कोई बोलता मैं अगले जनम में दूंगा हुआ है सेट ने बोला हुआ था जो जैसा मांगता वैसे अब यह चर्चा गाउं गाउं फैल गई और एक छोर को मालूम बढ़ा क्या ऐसा कौन मुर्क सेट है जो अगले जनम की भी तैयरी कर रहा है को चोर वहां आया चोर आया औ मुनीम जी को बोला मुनीम जी अपने तो अगले जनम में देना है क्या बोला है मुनीम जी ने तो लिख और इसका मुकसर च्च्च के सेट के आजाते हैं रात सेट सोया हुआ होगा रात को सेट के गर में गुसा तो गुसा तो दिखा कि सेट अभी तक जाग रहे हैं तो वो उनके बैसों के तबेले में जाके बैठ गया तो वो दूसरी बहस को बोलती है कि बहन तू कब आई कि मैं अभी आई बोले क्या हुआ था कि मैं सेट के पास पैसा लिया था और बोला था कि अगले जनम में चुका हूंगी तो अभी ये में दूद दे के चुकाना पड़ रहा है तो वो दूसरा बोली तू कितने साल से इतर बोले मैं पिछले तीन साल से दे नहीं मेरा करज़ा मैं और चौती बोली मैं 6 साल से दूद दे रही हूं अब वो ये छोर सब सुन रहा था उसके होशफाकत हो गे कहला इस जनम में नहीं तो अगले जनम में चुकाना पड़ेगा अब वह क्या क्या वहां से भागा भागा और मुनिम के पाथ जाका मुला मेरी रसी तु पहले काड़ी पैसे ले तो बॉस जिंदिगी में कभी अनेथिकल मत बनना दो पैसे कम कमा लेना कम कमा लेना चलेगा बॉस पर किसी का पैसा खाया हुआ ना बूम रेंक करके वापिस आ के एकाउंट चल रहा है तो बहुत जिंदिगी में कभी है ना अनेथिकल मत बनना प्यार से रो मस्ती से रो अपनी वकात में रो दूसरे का पैसा कभी मत खाऊ कुर्णमक अच्छिए